हेलो दोस्तों, तो आप सब लोग अब जानते ही हैं कि कोचिंग बहुत दिन से बंद चल रहा था, नौ बजे से लेकर चार बजे तक रोक लग गया था। तो अब आप लोग जान सकते हैं कि कोचिंग का वो जो हाई कोर्ट है आदेश दे दिया है कि अब नौ से चार बंद नहीं रहेगा कोचिंग, कोचिंग चलेगा अब। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कोचिंग, आप ध्यान से देखिएगा आप लोग कि न्यूज़ में क्या निकला है, जो एक बार में क्या बोला गया है कि कोचिंग बंद करने का आदेश पर रोक, कोचिंग और छात्र दोनों के हित में है कैब। ठीक है, थोड़ा आगे देखते हैं क्या है। तो इस पेपर में लिखा हुआ है कि शिक्षा विभाग ने कोचिंग संस्था को सुबह नौ से चार बजे तक बंद रखने का आदेश पर हाई कोर्ट ने रोक लगा दी। यानी जानते हैं क्या हुआ है, हाई कोर्ट ने कोचिंग पर रोक लगा दी, मतलब कोचिंग संस्था पर नौ से चार बजे जो पहले बंद था अब उस पर रोक लगा दिया गया। कहा है हाई कोर्ट ने आदेश दिया कि अब कोचिंग चलेगा, नौ से चार बजे तक कोचिंग चलेगा, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि बहुत देखिए जैसे बहुत सारे बाहर में लड़के पढ़ते थे जो वो अब अपने स्कूल में आ गए हैं तो उनको बहुत दिक्कतें हो रही हैं। अभी पचास परसेंट या पचास परसेंट साठ परसेंट सिलेबस कंप्लीट ही हुआ है, तब तक उसके बाद रोक लग गया है, ज़्यादा पढ़ाने में भी दिक्कत हो रहा है। तो अब इस पर हाई कोर्ट ने लिया है फैसला, उसने कहा है कि एसोसिएशन ने एक फैसला को कोचिंग और छात्र दोनों के हित में महत्वपूर्ण कदम बताया है और आगे सरकार के साथ समर्थन बातचीत की इच्छा जताई है। कोई भी इंस्टीट्यूट जो एक गोल इंस्टीट्यूट के निदेशक, यहाँ देखिए गोल इंस्टीट्यूट के निदेशक विपिन सिंह ने कल विपिन सिंह ने कहा है, कहा कि बिहार में सुविधा नहीं मिलने पर बड़े पैमाने पर विद्यार्थी पलायन हो जाएं। गरीब बच्चों के लिए गरीब बच्चों के लिए बिहार में सस्ती कोचिंग उपलब्ध कराने की संस्था कोरोना काल से काम कर रहे हैं, हम छात्रहीन कार्य करने जाएंगे। यानी कि कहने का अर्थ है कि जो बिहार में बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो कोचिंग नहीं कर सकते हैं, वो बाहर जाके पढ़ते हैं, चाहे कहीं जाके पढ़ते हैं, बहुत सारे लड़के पलायन हो जाते हैं। तो अब क्या होगा कि उन बच्चों के जो भी एडमिशन कराए थे तो वो बाहर में पैसा लगा के गए थे, अब वहाँ पे तो पढ़ाई नहीं हो रहा है, सब कोई अपने अपने स्कूल में और कॉलेज में आ गए यहाँ पे। तो ये सभी चीज़ था, तो इसके लिए बोला गया है कि अब कोचिंग चलेगा, इस पर हाई कोर्ट ने फैसला ले लिया है। तो कुछ ही दिन के बाद सब कोचिंग चालू हो जाएगा, यानी कोई भी बच्चा अगर ध्यान से देखेंगे तो कोई भी बच्चा नहीं जाएगा वहाँ पे, स्कूल में जाए या ना जाए उससे मतलब थोड़ा सा मतलब है स्कूल में जाएगा, लेकिन अभी कोचिंग भी नौ से चार चलेगा, कोई रोकने वाला नहीं। नहीं तो पहले क्या होता था कि नौ बजे से चार बजे तक कोचिंग कोई नहीं पढ़ाता था, कोचिंग नहीं पढ़ाया जाता था नौ से चार में, तो दिक्कत हो गया था कि बच्चों का सिलेबस कंप्लीट नहीं होता, स्कूल में उतना अच्छा से पढ़ाई हो नहीं पाता है। आप लोग जानते ही सरकारी स्कूल में पढ़ाई कैसे होता है। तो ये सभी चीज़ था। और थोड़ा सा हम आगे बताएं आप लोगों की पचहत्तर परसेंट उपस्थिति, कुछ बच्चे का डाउट था कि क्या हम पचहत्तर परसेंट उपस्थित होंगे तो ही फार्म परीक्षा, मतलब क्या हम पचहत्तर प्रतिशत उपस्थित होने पर ही भर जाएंगे परीक्षा फॉर्म, ऐसा कुछ नहीं है। तो देखिए यह बात का अगले वर्ष से अनिवार्य रूप से लागू हो, होगी व्यवस्था। जो भी पचहत्तर परसेंट वाली बात है वह जो बात है वह अगले साल से लागू होगा। देखिए आप ध्यान से पढ़िए, आप अच्छा से देखेंगे यहाँ पे थोड़ा सा, तो देखिए बिहार बोर्ड के अध्यक्ष आनंद किशोर ने कहा कि 75% उपस्थिति को फिलहाल स्कूल में अनिवार्य किया गया है, लेकिन इस वर्ष उन्हें फार्म भरने नहीं रोका जाएगा क्योंकि बीच बीच सेशन में लागू किया गया है। लेकिन अगले वर्ष से भी मैट्रिक और इंटर परीक्षा फार्म भरे जाएंगे तो 75% उपस्थित होने के बाद ही भरे जाएंगे। संबंधित विद्यालय कॉलेज में प्रचारित होगा। यानी कि आप लोग खुद ये जानिए कि इस साल जो लड़के 75% उपस्थित हो या ना हो उनका फार्म भरे जाएंगे, लेकिन अगले साल से अगर कोई लड़का 75% उपस्थिति नहीं होता है तो उनका फार्म नहीं भरा जाता है। ठीक है, तो आप लोग एकदम निश्चिंत रहिए क्योंकि इस साल फार्म भरा जाएगा। जो भी लड़का 75% उपस्थिति हो या ना हो उसका फार्म भराएगा, लेकिन अगले साल से फार्म नहीं भराएगा। तो आज की मतलब खबर यही था। अगले फिर हम नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएंगे क्या स्थिति है, कैसे क्या हुआ। तब के लिए थैंक यू वेरी मच। मिलते हैं फिर हम लोग अगले एक वीडियो में।